Violence, violence, violence. I don't like it, but violence likes me.
ये बात तो सच है कि अभी इंडियन सिनेमा या कहें तो साउथ में भी कोई भी ऐसी एक्शन क्राइम या गैंगस्टर मूवी नहीं है जो KGF 1 एंड 2 को टक्कर दे पाए या उसके आसपास भी आ सके। बट हाँ, साउथ की कुछ top IMDb rated gangster movies हैं जिनमें आपको कमाल की कहानी देखने को मिलती है। तो हाय दोस्तों, मैं हूं प्रिंस और आज मैं आपको top 5 highest IMDb rated South Indian gangster movies के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप हिंदी में देख सकते हो। तो आइए जानते हैं इन सभी बेहतरीन मूवीज के बारे में।
I believe in war, not in morality.
Number 5, Kabali and businessman. Kabali movie जहां हमें एक बहुत ही बड़े गैंगस्टर के जेल के बाद की लाइफ को दिखाती है, तो वहीं बिजनेसमैन हमें एक ऐसे एंटी हीरो की कहानी को दिखाती है जो खुद के दम पे अपना साम्राज्य खड़ा कर रहा होता है। जहां पे कबाली मूवी में आपको रजनीकांत की अनमैचेबल स्वैग एंड स्टाइल देखने को मिलता है, तो वहीं बिजनेसमैन में आपको महेश बाबू के स्वैग में बहुत ही औसम डायलॉग सुनने को मिलती है जो गूज बम्स देने वाली होती है।
ये मुंबई शहर को पेशाब करवाने आया हूँ।
ये दोनों ही मूवीज एक दूसरे से काफी डिफरेंट है, बट दोनों में आपको गारंटीड इंप्रेस करने वाली एक्शन, स्टोरी एंड मसाला देखने को मिलती है।
सर झुकाकर जी मालिक बोलकर खड़ा हो जाता है, ऐसा कबाली समझा है क्या? कबाली है ये।
नंबर 4, मफ्ती। मफ्ती भी एक काफी अच्छी कन्नड़ा गैंगस्टर मूवी है जो एक माफिया डॉन के ऊपर है एंड मूवी ट्रू वे में एक गैंगस्टर को लार्जर देन लाइफ के कैरेक्टर में दिखाती है जो शिवा राजकुमार पे सूट भी करता है। फिल्म में उनका कैरेक्टर काफी इंप्रेसिव है जो काइंड होने के साथ काफी डिस्ट्रक्टिव भी है। श्री मुरली का फिल्म में एक अंडरकवर ऑफिसर होना एक नया ट्विस्ट प्लॉट में ऐड करता है जो काफी अच्छे से मूवी में यूज की गई है। वैसे मैं और भी अच्छे रिस्पॉन्स इस मूवी को यूट्यूब पे एक्सपेक्ट कर रहा था, पर कोई बात नहीं, मूवी काफी अच्छे से अंडरवर्ल्ड के डार्कनेस को दिखाती है। फिल्म में एक्शन के साथ आपको ड्रामा भी भरपूर देखने को मिलता है, पर वो आपको महसूस नहीं होता। तो डेफिनेटली ये मूवी आप मिस मत करना, ये फिल्म आपको यूट्यूब पे भी देखने को मिल जाएगी। Number 3, Vikram Vedha and Chennai Central. जहां पे विक्रम वेधा एक गैंगस्टर की कहानी है जिसमें ढेर सारा Suspense भरा हुआ है एंड मूवी में हमें बहुत ही जबरदस्त बीजीएम सुनने को मिलती है। तो वहीं चेन्नई सेंट्रल या कहें तो वारा चेन्नई मूवी में आपको माफिया वर्ल्ड में हो रही पॉलिटिक्स एंड काफी दमदार ग्रे शेड कैरेक्टर देखने को मिलते हैं जो मूवी के लेवल को काफी ऊपर करती है। फिल्म में धनुष की परफॉर्मेंस के साथ वेट्री मारन की डायरेक्शन, फिल्म की वर्ल्ड बिल्डिंग कैरेक्टराइजेशन काफी औसम है जो एंड तक हमें मूवी से इंगेज रखती है। वैसे इस मूवी की सेकंड पार्ट भी आने वाली है। विक्रम वेधा की सबसे खास बात है inspector Vikram and gangster Vedha के बीच की केमिस्ट्री। एक तरह से दोनों ही एक दूसरे के दुश्मन है, पर दोनों ही एक दूसरे को काफी पसंद भी करते हैं एंड इस केमिस्ट्री को बेस्ट वे में फिल्म में यूज किया गया है।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्क इससे पड़ता है कि पहले कौन नीचे गिरा।
माल कहाँ छुपाया है बता।
बता दिया तो मालिक छोड़ेगा नहीं।
कौन है तेरा मालिक? नाम बता उसका।
Number two KGF and Pushpa. देखा जाए तो KGF एंड Pushpa मूवी में हमें काफी सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है, जैसे कि रॉकी की तरह ही Pushpa भी अपनी माँ को काफी प्यार करता है, दोनों की ही बचपन काफी परेशानी गरीबी में कटती है। KGF की कहानी जहाँ पे गोल्ड के आसपास घूमती है तो वहीं Pushpa की कहानी चंदन के आसपास घूमती है। मगर इन सभी बातों से हटके दोनों ही मूवी की जो कहानी की वर्ल्ड बिल्डिंग है वो काफी डिफरेंट है। Pushpa में हमें एक भी ऐसा कैरेक्टर देखने को नहीं मिलता जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो। कुछ हद तक मंगल श्रीनू कोंडा रेड्डी दमदार दिखाए गए हैं, पर वो भी बाद में फीके पड़ जाते हैं। पर KGF अपने कैरेक्टर को लेकर काफी सीरियस है। गरुड़ा, अधीरा, रमिका सेन, इनायत जैसे मूवी में इतने पावरफुल कैरेक्टर हैं जिन्हें कोई छू भी नहीं सकता। और हाँ, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और अब बात करते हैं इस लिस्ट की नंबर वन मूवी की, जो भाई सदियों तक याद रखी जाएगी। तो नंबर वन पे है KGF chapter 2। अब मैं इस मूवी के बारे में क्या कहूँ, ऑडियंस को क्या दिखाना है, कैसे उन्हें इमोशनल करना है, फिर नेक्स्ट पार्ट के लिए उन्हें कैसे एक्साइटेड रखना है, ये प्रशांत नील बहुत ही अच्छे से जानते हैं। तभी तो KGF 2 में रॉकी के एंट्री के साथ मूवी की एंडिंग तक सिर्फ सीटियां ही सीटियां बज रही थी एंड पूरे थिएटर में एक अलग ही जोश का माहौल था। मूवी के डायलॉग्स जैसे कि
Violence, violence, violence. I don't like it, but violence likes me.
ये अलग ही फील ऑडियंस को देती है। यश की परफॉर्मेंस मूवी में काफी अच्छी थी। मूवी की क्लाइमेक्स मुझे काफी ज्यादा पसंद आई एंड जो फिल्म में महबूबा रोमांटिक सॉन्ग थी वो भी बहुत ही प्यारी थी। वैसे अभी तक एक कहानी में वर्ल्ड बिल्डिंग का भरपूर फायदा उठाना किसी डायरेक्टर ने सीखा है तो वो है प्रशांत। इंडिया में गरुड़ा, रमिका सेन, अधीरा जैसे कैरेक्टर का सामना करने के बाद अब वो इस सीरीज को इंटरनेशनल लेवल पर ले जाने वाले हैं, जो देखना काफी जबरदस्त होगा। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।